श्री शिवाय नमस्तु प्याम दर्शिकों पूर्ण इमा का दिन बहुत ही खास होता है अलगी महत्व रखता है इस दिन चंद्र अपनी पूर्ण अवस्था में होता है पूर्ण कलाओं में होता है यह दिन बहुत ही मानिता रखता है क्योंकि इस दिन किये गए उपाय, कर्म, दान, धर्म अपनी एक मनोकामना को पूर्ण करता है और लोग उस दिन इसनान करके, दान करके और कई ऐसे उपाय करके अपने कर्मों के आधार पर फल प्राप्त करते हैं और इस दिन अपने किये गए पाप कर्मों से भी मुक्ति पाते हैं, मनवांचित इक्षा की प्राप्ती रखते हैं, तो उन्हें प्राप्त करने के लिए उपाई भी करते हैं आईए जानते हैं पूनिमा पर किये जाने वाले उपाई उससे पहले पूनिमा का क्या महत्व होता है वो हम बताते हैं आपको माग मास में पढ़ने वाली पूनिमा को मागी पूनिमा कहा जाता है इस दिन इसनान दान आदी खास महत्व रखता है बता दे कि इस साल माग पूर्णिमा 16 फरवरी याने बुद्वार को मनाई जाएगी और जोतिशों के अनुसार इस दिन इसनान दान भी किया जाएगा माता लक्ष्मी की खास करपड़ प्राप्त करना चाहते हैं तो इस दिन आप कुछ उपाय जरूर करने हम आपको बता दें कि इस दिन क्या उपाय करने चाहिए जिससे माता लक्ष्मी आप पर अतिप्रसन हो माना जता है कि अगर आप आठिक तंगी से परेशान हैं तो इससे मुक्ती के लिए आप दिन में माता लक्ष्मी को ग्यारा कोरियां जरूर अर्पित करें इस दिन कोरियों पर हल्दी से तिलक करके पुईदिवत पूजा करें उसके बाद अगले दिन इन कोरियों को लाल अपड़े में बांद करके अपने तिजोरी में या फिर पर्स में रख लें ऐसा करने से आपके घर में धन-धान की पूर्ती बनी रहेगी आप या उपाए हर पूर्णिमा को करें उन्हीं कोडियों को निकाल करके विदिवत गंगा जल से स्वच्छ करके फिर से पूजन कि पूर्णिमा को इसी उपाए को उन्हीं कोडियों से करना है जिससे माता लक्ष्मी साक्षात आपके घर में विराजमान रहेंगी आपको अनधन की कोई कमी नहीं रहेगी मागमास की पूर्णिमा के दिन माल लक्ष्मी को घीर का भोग अवश्य लगाएं पूजा के बाद म मंत्र जाप जरूर करें इसके साथ ही तुलसी में घी का दीपक जरूर जलाएं तुलसी को अर्द देते समय आप उस जल में काले तिल और थोड़े से अक्षत के दाने थोड़ा सा कुम-कुम या फिर अभीर जलूर मिला लें थोड़ा सा मीठा भी भोग में लगाया जाता है तुलसी के सामने भोग भी जरूर लगाएं खीर का भोग लगाएंगे तो अति उत्तमा न जाएगा पूनिमा के दिन इस नान के बाद पीपल के वरक्ष में जल अर्पित करना ना भूलें सुबह पीपल के वरक्ष में जल देते समय तिल उस जल में जरूर मिला लें और एक पूजा भी बहुत महत्वे रखता है तो पीपल पर आप लाल कुमकुम से स्वास्तिक बनाएं तिलक करें और वेधिवत पूजन करें भोग लगाएं पीपल के वरक्ष में माता लक्षमी भगवान विश्नु का वास होता है तो सुभा भी आप पूजा करें और शाम के वक्त भी पीपल के वरक्ष के नीचे घी की लंबी बाती वाला दीपक जरूर प्रज्वलित करके आएं इससे आपके कश्टों का निवारण होगा मन्वांचित इक्षाओं की भी पूर्दी होगी पूनिमा की रात माता लक्षमी के आगमन के लिए पूनिमा को सुभा सूभा इस और वहीं पर आप किसी भी गरीब व्यक्ति को दान जरूर करें चाहे वह आप अन का दान करें वो आपके उपर निर्भर करता है कि आप किस तरीके से दान कर सकते हैं तुलसी को भी आप जल अर्पित करें पीपल को जल अर्पित करें जल अवश्य चढ़ाएं इससे माता आप पर प्रसन रहेंगी और आप पर अन धन की हमेशा कृपा बनाए रखेंगी पूनिमा के दिन भगवान भोले नात की भी पूजा आराधना विशेश रूप से की जाती है तो शिव शंकर की पूजा किस विदी से की जाती है भोले नात की आराधना करने के लिए क्या उपाय किय जाते हैं उसका वीडियो हमने अलग से बना रखा है उस वीडियो को भी अवश्य देख लीजिएगा यदि आपको पूनीमा के वरत रखने हैं तो कितने वरत रख सकते हैं और क्या विधी से कर सकते हैं पूजा वो भी वीडियो हमें अलग से डाल रखा है उस वीडियो को भी अवर्षे देख लीजिएगा हमारे चैनल पर सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे एक वीडियो में सारे उपाई बताना खंबव नहीं हो पाता है तो आप हमारे और भी वीडियो जरूर देखें हमारे चैनल पर नहीं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें बैल आइकन को प फेमली फ्रेंड्स में भेजियेगा ताकि और भी लोगों को इस उपाय की जानकरी प्राप्त हो। मिलते हैं अगले वीडियो में सिरी शिवाय नमस्तु भ्यम जैमा तदी।